नमस्ते बच्चों जे के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम दूसरी कक्षा की एक कविता, जिसका नाम है रसोई में भगदड़। बच्चों, रसोई मतलब क्या? जहाँ पे पकता है खाना, जहाँ पे माँ बनाती है हम लोगों के लिए अच्छा अच्छा स्वादिष्ट खाना। तो चलिए बच्चों, उस रसोई में क्या भगदड़ हो गई, थोड़ा हम देखते हैं। तो इसमें जो एक कविता है बच्चों, और सामने दिख रही है एक बिल्ली। बच्चों, लगता है कि रसोई घर में बिल्ली आने वाली है। चलिए देखते हैं बच्चों, दबे पाँव से बिल्ली आई। बच्चों, दबे पाँव दबे पाँव मतलब एकदम धीरे से, है ना? दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। बच्चों, गिर गया प्लेट, है ना? फिर से सुन लीजिए बच्चों, दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई। दूध मलाई बहुत प्यारा होता है बच्चों बिल्ली को। दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। ओहो बच्चों, प्लेट तो गिर गया, अब क्या हुआ? बच्चों, सामने देखो ये कौन है? ये तो एक काला सा कुत्ता है ना? तो क्या हो गया बच्चों? बर्तन तो गिर गई है ना? पटके बर्तन धूम मचाई। बच्चों, अब क्या हो गया? बच्चों, अब बर्तन की आवाज़ सुनकर कुत्ता भूकने लगा ना? कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज़ लगाई। बच्चों, कुत्ते ने जो आहट पाई, बच्चों देख रहे हैं क्या हो रहा है, है ना? कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज़ लगाई। अब तो आवाज़ लग गई। मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़ भड़।
सारे बर्तन करते भड़ भड़। तो चलिए बच्चों, इसे हम लोग फिर से एक बार देख लेते हैं। दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, दबे पाँव से बिल्ली आई, गरम द, दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई, पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज़ लगाई, मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे यह कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़भड़। तो बच्चों, इस कविता को आपको करना है याद और आप इसे याद कर लें, फिर आगे आपसे मिलते हैं। इस कविता के प्रश्नोत्तर को भी हम लोग बताएंगे, लेकिन पहले करना है इस कविता को आपको याद। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।